नमस्कार दोस्तों, RAMAN ASTROLOGER फ्रॉम CHANDIGARH। आज का हमारा विषय है कन्या लगन वह कन्या राशि वालों के लिए कौन सा रत्न वह कौन सा मेटल इनको सूट करेगा। देखिए, कन्या लगन वह कन्या राशि का स्वामी है बुध। पन्ना इनके लिए बहुत अच्छा है, जाम्बियन पन्ना पहने। हाई ग्रेविटी पन्ना हो, 2.72 इसकी ग्रेविटी हो। दाहिने हाथ, सीधे हाथ की सबसे छोटी उंगली में मेटल है इसका चांदी। सोने में से आप बिल्कुल ना पहनिएगा, वरना आपको रिजल्ट नहीं आएगा। दूसरा रत्न इनके लिए है डायमंड हीरा, वह तीसरा रत्न इनके लिए है नीलम। हीरा इनके लिए बहुत अच्छा है, अगर ये हीरा पहनते हैं तो चारों तरफ से इनको, इनका भाग्य इनका साथ देना शुरू कर देगा। हीरा भी आप कोशिश करिए, इसका जो धातु है वो है प्लेटिनम। इसे बॉडी वेट के अनुसार कोई भी रत्न अगर आप धारण कर रहे हैं, एक मेथड है बॉडी वेट, उसके अनुसार आप इसे धारण कर सकते हैं। एंड द सेकंड मेथड जो है वो है आपकी कुंडली के अंदर उस ग्रह की पोजीशन क्या है। तीसरा रत्न जैसे मैंने बताया है कि नीलम है, नीलम इनके लिए बहुत अच्छा है, लेकिन दोस्तों नीलम धारण करने से पहले आप अपनी कुंडली का विश्लेषण जरूर करवा लें, क्योंकि नीलम एक डेंजरस पत्थर है, ऐसे धारण नहीं किया जा सकता है। नीलम को 5 मेटल्स में धारण किया जाता है। दिन है शनिवार, उसके अंदर भी एक क्वालिटी आती है, वो है सलोनी, यानी श्रीलंका का नीलम आता है। बहुत सारे नीलम्स हैं, मेरे एपिसोड आ चुके हैं, पहले आप उसे, अगर आप नीलम या किसी अन्य रत्न के बारे में जानकारी लेना चाह रहे हैं तो आप उसे देख सकते हैं। अब इनके लिए धातु कौन सा बढ़िया है? इनके लिए धातु है सिल्वर, यानी चांदी, बहुत ही अच्छी है इनके लिए। सीधे हाथ में अगर ये 30-40 ग्राम के आसपास का कड़ा पहनते हैं तो इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा, स्वभाव में बहुत एक फर्क आएगा। अब जैसे मैंने बताया है कि अगर दोस्तों आपने पहले रत्न कभी कोई धारण किए हैं या आपको उसका फायदा नहीं मिला है तो मे बी हो सकता है वो चाइनीज या फेक स्टोन हो। ग्रेविटी आप उसकी जरूर चेक करें, लैब होना बहुत लाजमी है। अब आप कोशिश करिएगा कि अगर आप मेरे से पर्सनली आके मिलना चाह रहे हैं चंडीगढ़ में या फोन पर अपॉइंटमेंट लेना चाह रहे हैं तो नीचे स्क्रीन पर दोस्तों मेरा नंबर आ रहा है, डिस्प्ले हो रहा है, आप इस पे मेरे को कॉल करिए, डायरेक्ट मैं आपसे बात करूंगा। और चैनल को मैक्सिमम सब्सक्राइब करें, वहां ढेरों लाइक्स दें, वहां कमेंट करें ताकि हमारा हौसला बढ़े। मिलते हैं बहुत जल्द एक नए एपिसोड में, नए रतन, वह नए लगन, वह नई राशि के बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। तब तक के लिए नमस्कार।